ये बात बिल्कुल सच है कि आप हर एक श्लोक पे उसका अर्थ अलग निकाल सकते हैं, अलग-अलग सिचुएशंस पे यूज़ कर सकते हैं। ऐसी कोई कथा है जिसके मतलब आपने दो अलग-अलग निकाले?
जी।
ऐसा कुछ याद आ रहा है आपको कि एक, एक कोई कथा या कहानी ऐसी जिसके दो मतलब निकाले जा सकते हैं?
अ, थोड़ा एकदम से तो अभी नहीं आ रहा, पर हाँ ये कह सकती हूँ जैसे गोपी गीत है, गोपी गीत के श्लोक के बारे में मैंने बोला, उसमें अ, एक श्लोक आता है, तव कथामृतम तप्त जीवनम कवि भीड़ित कवि भीरीडितम कल्मषापहम श्रवण मंगलम श्रीमदाततम भुवि गृणन्ति ते भूरिदा जना।
जी। जी। जी।
तो इस श्लोक के भी कई सारे अर्थ किए जाते हैं। पहला अर्थ इस तरीके से किया जाता है कि अ, गोपी कृष्ण के लिए रो रही हैं क्योंकि कृष्ण छोड़ के चले गए थे, उस समय विरह में ये बोला जा रहा है।
जी। जी।
तो गोपी कह रही है कि आप नहीं आओगे तो मैं मर जाऊंगी। बार बार इस बात को वो कहती है कि, और ये भी कह रही है कि कृष्ण तुम गए, तुमने हमको मारा, नेह किम वधा, लोग तलवार से मारते हैं, बाण से, चाकू से, तुमने अपनी आँखों से मारा है हमें, नेह किम वधा, आँखों से मारना भी तो मारना है, तो आप नहीं आए तो हम मर जाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो भगवान की जो बांसुरी है वो पूछती है गोपी से कि तू कब से कह रही है हम मर जाएंगे मर जाएंगे, और तू अब तक जिंदा है, कहीं ये सिर्फ ऐसी तो बेकार की बातें नहीं जैसे प्रेम में लोग बड़ी-बड़ी बातें कर देते हैं, हम ये कर देंगे वो कर देंगे, होता कुछ भी नहीं।
हम्म। हम्म।
तो तू असल में अब तक तेरी मृत्यु क्यों नहीं हुई? तब वो गोपी इस श्लोक में ये अर्थ करती है कि तव कथामृतम, कि मर तो हम भी कब की जाती, पर कृष्ण की कथा की अमृत ने हमको जिंदा रखा है।
हम्म। क्या बात है।
एक होता अमृत जिसको सारी दुनिया, पर वो तो अमृत हमने कभी देखा ही नहीं, कभी पिया नहीं, चखा नहीं।
हम्म। हम्म।
तो गोपी कहती है कि तुम्हारी कथा के जो अमृत है उसने हमको आज तक जिंदा रख रखा, नहीं मर तो हम भी कब की जाती।
हम्म। हम्म। क्या बात।
और फिर कहती है कि ये कथा जो आपकी है कैसी है, बोले श्रवण मंगलम श्री मदाततम भुवि गृणन्ति ते भूरिदा जना।
हम्म।
श्रवण मंगलम, आपकी लोग कहते हैं कथा केवल सुनने से कुछ नहीं होगा, अमल करो, ठीक है, एक हद तक ठीक है, पर गोपी कह रही है सुन भी लोगे तो भी मंगल हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हाँ।
श्रवण मंगलम, केवल सुनने भर से तुम्हारा कल्याण हो जाएगा अगर तुम भगवान की कथा एक बार सुनो तो सही।
हम्म। हम्म।
और फिर जो चौथी इसकी पंक्ति लाइन है वो बहुत प्यारी है क्योंकि वो मुझ-, हम जैसे वक्ताओं से जुड़ी है।
हम्म। हम्म।
भुवि गृणन्ति ते भूरिदा जना।
हम्म।
गोपी कहती है कि कथा कहने वाले भूरिदा जना, मतलब इस दुनिया में सबसे बड़ा अगर कोई दानी है तो भगवान की कथा कहने वाला है।
वाह।
क्यों? क्योंकि वो भगवान के नाम का दान कर रहा है।
वाह।
तो ये गोपी गीत का एक श्लोक है जो, अ, कथा में मैं बोलती हूँ, और इसका I think जितनी बार भी बोलते हैं हर बार कुछ ना कुछ नया अर्थ आ जाता है, कोई नया भाव आ जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अमृत के ऊपर आ जाएगा या भूरिदा जना जो भगवान की कथा कहने वाले उनके ऊपर आ जाएगा।
हम्म।
तो इन बातों से तो फिर सिद्ध होता है कि ये सचमुच साक्षात शब्द नहीं, ये कृष्ण ही है, ये ब्रह्म है।